एक तरफ आज का भारत दुनिया को जोड़ने का सामर्थ दिखा रहा है दुनिया के मंचों पर ये हमारा भारत विश्व मित्र के रूप में सामने आ रहा है वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसे दल भी है जो देश को समाज को विभाजित करने में जूटे है इन्होंने मिलकर के एक इंडी एलाइंस बनाया है इस एंडी एंडी एलाइंस को कुछ लोग गमंडिया गठबंदन भी कहते हैं इनका नेता तेह नहीं है नेतरुत्व पर ब्रह्म है लेकिन इन्होंने पिछले दिनों जो मुंबई में उनकी मिटिंग हुई थी मुझे लगता है उस मिटिंग में उन्होंने आगे एक गमंडिया गठबंदन कैसे काम करेगा उसकी नीती और रणनीती बना दी है उन्होंने अपना एक हिडल एजेंडा भी तै कर लिया है और ये नीती रणनीती क्या है ये इंडी एलाइंस की नीती है एक गमंडिया गठबंदन की नीती है बारत की संस्कृती पर हमला करने की इंडी एलाइंस का मिर्णा है भारतियों की आस्ता पर हमला करो इंडी एलाइंस गमंडिया गठबंदन की नीत है बारत को जिस विचारों ने जिस संस्कारों ने जिस परंपराओं ने हजारों वर्थ से जोडा है उसे तबाह कर दो जिस सनातन से प्रेलित होकर देवी अहल्या बाई होल करने देश के कौने कौने में सामाजी कारिय किये नारी उत्थान का भियान चलाया देश की आस्था की रच्छा की ये गमंडिया गठवंदान ये इंडिया लायांस उस सनातन संस्कारों को परंपरा को समाप्त करने का संकल्प लेकर के आए है प्रतिक्षन दा सुतिकलिका की विस्तारा न्यूस आप डाउन्डोड बाड़ी विस्तारा न्यूस निखरा जनपरा